हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरा नमस्कार और स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल जस्ट नॉलेज पर। मैं हूं कुमार विनय और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे वायुमंडल में जल के बारे में। हम लोग क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी को डिस्कस कर रहे थे। क्लास इलेवेंथ में जो पहली एनसीईआरटी है यानी कि भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, जो कि भौतिक भूगोल के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण किताब है। और मैंने आप लोगों से पहले ही बताया है कि इन किताबों से आपको कोई विशेष नोट बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग एज इट इज़ केवल चैप्टर को एक बार पढ़ते हुए जाएंगे और जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वो चीज़ें अच्छे से अपने दिमाग में बैठाने की कोशिश करेंगे। तो आप आगे इसके बाद में सविंदर सिंह या अन्य कोई NCERT भौतिक भूगोल की बुक पढ़ेंगे तो आपको उसमें बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। और उन बुक को पढ़ने की ज़रूरत आपको तभी पड़ेगी अगर आपने ज्योग्राफी को एज ए ऑप्शनल चूज किया है। अगर ज्योग्राफी आपका ऑप्शनल के रूप में नहीं है तो आपके लिए भौतिक भूगोल के लिए एकमात्र इसी NCERT से काम चल जाएगा। तो हम लोग क्लाइमेटोलॉजी यानी कि जलवायु विज्ञान में पहुंचे थे। जलवायु विज्ञान में हम लोगों ने इससे पहले अपने वायुमंडल के बारे में जाना था, यानी कि हमारा atmosphere कैसे है उसके बारे में जाना। फिर हम लोगों ने वायुमंडल में परिसंचरण को समझा था और बहुत सारी चीज़ें, हीट बजट, सूर्य का विकिरण कैसे होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने अच्छे से समझा था। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि वायुमंडल में जल का क्या योगदान है, आखिर में किस तरह से हमारे यहाँ पर वाष्पीकरण होता है, संघनन होता है, जो हमारी ओस है, पाला है, कोहरा है, इन सब की क्रियाविधि किस प्रकार से होती है, किस तरह से प्रेसिपिटेशन यानी कि वर्षण का सिद्धांत होता है, इन सब के बारे में इस वीडियो में हमें डिस्कस करना है। अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे के बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे आपको आने वाली आगे की सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। आपको वीडियो कैसा लगता है इसके बारे में भी अपनी राय दीजिए। अगर वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करना ना भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आप पढ़ चुके हैं कि हवा में जलवाष्प मौजूद होती है, ठीक है। इससे इसमें वायुमंडल के आयतन में जीरो से लेकर चार प्रतिशत तक की भिन्नता पाई जाती है। मौसम की परिघटना में इसका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है। जल वायुमंडल में तीन अवस्थाओं यानी कि ठो गैस, द्रव तथा ठोस के रूप में उपस्थित होता है। वायुमंडल में आर्द्रता जलाशयों से वाष्पीकरण तथा पौधों में वाष्पोत्सर्जन से प्राप्त होती है। इस प्रकार वायुमंडल महासागरों तथा महाद्वीपों के बीच जल का लगातार आदान प्रदान वाष्पीकरण, वाष्पोत्सर्जन, संघनन तथा वर्षा की प्रक्रिया के द्वारा होता रहता है। हवा में मौजूद जलवाष्प को हम लोग क्या कहते हैं? आर्द्रता कहते हैं, यानी कि ह्यूमिडिटी कहते हैं। मात्रात्मक दृष्टि से इस विभिन्न प्रकार से व्यक्त किया जाता है। वायुमंडल में मौजूद जलवाष्प की वास्तविक मात्रा को निरपेक्ष आर्द्रता कहा जाता है। यह हवा में प्रति इकाई आयतन में जलवाष्प का वजन है।
एवं इसे ग्राम प्रति घन मीटर के रूप में व्यक्त किया जाता है। हवा द्वारा जलवाष्प को ग्रहण करने की क्षमता पूरी तरह से तापमान पर निर्भर होती है। निरपेक्ष आर्द्रता पृथ्वी की सतह पर अलग-अलग स्थानों में अलग-अलग होती है। दिए गए तापमान पर अपनी पूरी क्षमता की तुलना में वायुमंडल में मौजूद आर्द्रता के प्रतिशत को सापेक्ष आर्द्रता कहा जाता है। हवा के तापमान के बदलने के साथ ही आर्द्रता को ग्रहण करने की क्षमता बढ़ती है तथा सापेक्ष आर्द्रता भी प्रभावित होती है। यह महासागरों के ऊपर सबसे अधिक तथा महाद्वीपों के ऊपर सबसे कम होती है। तो यहाँ पर मैं आपको चीज़ें बताता हूँ कि जो अभी हमने पढ़ा निरपेक्ष आर्द्रता, ठीक है, हमने पढ़ा सापेक्षिक आर्द्रता और उसके अलावा आर्द्रता सामर्थ्य, ये तीनों चीज़ें मैं आपको थोड़ा यहाँ पर डिटेल में बताता हूँ। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं निरपेक्ष आर्द्रता। मान लीजिए आपके पास एक क्यूबिक मीटर या सेंटीमीटर में वायु है, ठीक है, इस रीजन में आपके पास वायु है, इसमें एयर भरी हुई है, तो इसमें कितने प्रतिशत या कितने ग्राम प्रति घन मीटर में जो हमारी जलवाष्प है इसके अंदर कितनी नमी है, इसी को हम लोग कहते हैं निरपेक्ष आर्द्रता, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को कि निरपेक्ष आर्द्रता जो होती है हमारी, वो होती है कि एक घन मीटर में कितनी ग्राम हमारे यहाँ इसमें नमी की मात्रा मौजूद है या कितने प्रतिशत नमी की मात्रा मौजूद होती है, उसी को हम लोग कहते हैं निरपेक्ष आर्द्रता। फिर एक टर्म होता है आर्द्र-, आर्द्रता सामर्थ्य यानी कि कैपेसिटी। इसका मतलब क्या होता है कि अगर हमारे पास एक घन मीटर वायु है तो कितनी क्षमता है इसकी कि ये आर्द्रता को अपने पास होल्ड रख सके, मीन्स इसकी कैपेसिटी कितनी है, नमी को होल्ड रखने की क्षमता कितनी है, उसी को हम लोग कहते हैं आर्द्रता सामर्थ्य। उसके बाद में बात की गई है यहाँ पर सापेक्षिक आर्द्रता की। तो सापेक्षिक आर्द्रता बेसिकली यह होती है कि हम लोग निरपेक्ष आर्द्रता को अगर डिवाइड करते हैं आर्द्रता सामर्थ्य से और इसमें मल्टीप्लाई करते हैं हंड्रेड से, ठीक है, तो इसे हम लोग कहते हैं सापेक्षिक आर्द्रता। सापेक्षिक आर्द्रता बताती है कि किसी जो हमारे पास एयर पैकेट है उसका आर्द्रता को ग्रहण करने की क्षमता कितनी है और वो उसमें कितनी आर्द्रता मौजूद है, ठीक है, उसी के बारे में जो बताता है वो हम कहते हैं उसको सापेक्षिक आर्द्रता। तो ये तीनों चीज़ें I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अब हम लोग आगे बात करते हैं। एक निश्चित तापमान पर जलवाष्प में पूरी तरह पूरी हवा को संतृप्त कहा जाता है। इसका मतलब यह है कि हवा इस स्थिति में दिए गए तापमान पर और अधिक आर्द्रता को ग्रहण करने में सक्षम नहीं है। यानी कि यहाँ पर कहा जा रहा है कि अगर हमारे पास कोई वायु का पैकेट है जिसमें आर्द्रता सामर्थ्य करने की जो क्षमता है उतनी ही उसमें आर्द्रता मौजूद है, ठीक है, तो उसे हम लोग कहेंगे संतृप्त, ठीक है। मान लीजिए कि अगर आपको पाँच रोटी खाने की क्षमता है और अगर आपने पाँच रोटी मिल गई आपको, आपने अच्छे से खा लिया, तो ये कहा जाएगा कि आप संतृप्त हो चुके हैं, यानी कि सैचुरेटेड स्टेट में आ चुके हैं, मीन्स जितनी आपको ज़रूरत थी उतनी मिल चुकी है। इसके अलावा एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि जो सा-, आर्द्रता को ग्रहण करने की क्षमता होती है किसी वायु की, वो अगर हम लोग तापमान बढ़ाते हैं यानी कि टेम्परेचर अगर बढ़ेगा तो उसकी वह क्षमता भी बढ़ जाएगी। मीन्स जितनी ही ज़्यादा एयर गर्म होगी, वायु हमारी गर्म होगी, उसको आर्द्रता ग्रहण करने की क्षमता भी उतनी ही ज़्यादा होगी। ठीक है, हवा के हवा के दिए गए प्रतिदर्श सैंपल्स में जिस तापमान पर संतृप्तता आती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, ओसांक। इस बात को ध्यान रखिएगा कि जिस प्रतिदर्श में हमारे पास वायु में जिस तापमान पे उसमें संतृप्तता यानी कि सैचुरेटेड स्टेट आ जाता है वायु की, उसे हम लोग क्या कहते हैं, ओसांक कहते हैं। बात करते हैं हम लोग वाष्पीकरण तथा संघनन की। वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा वाष्पीकरण तथा संघनन के कारण क्रमशः घटती बढ़ती रहती है। वाष्पीकरण की वह क्रिया जिसके द्वारा जल द्रव से गैसीय अवस्था में परिवर्तित होता है, वाष्पीकरण का मुख्य कारण ताप है। जिस तापमान पर जल वाष्पीकृत होना शुरू करता है उसे वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कहा जाता है। दिए गए हवा के अंश में जल का अवशोषित करने एवं धारण करने की क्षमता तापमान में वृद्धि के साथ बढ़ती है। उसी प्रकार यदि आर्द्रता कम है तो हवा में नमी को अवशोषित करने तथा धारण करने की क्षमता होती है। हवा की गति संतृप्त परत को असंतृप्त परत के द्वारा हटा देती है। इस प्रकार हवा की गति जितनी तीव्र होगी वाष्पीकरण उतना ही तीव्र होगा। ठीक है, यहाँ पर क्या बताया गया है वाष्पीकरण और कंडेंसेशन के बारे में कि वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा वाष्पीकरण तथा संघनन के कारण क्रमशः घटती बढ़ती रहती है। ठीक है, जिस प्रकार से अगर कोई हमारा रिजर्वायर है, हमारे पास कोई जलाशय है, तो इसके जल का अगर वाष्पीकरण होगा तो इसमें जो जल की मात्रा है वो कम होगी, अगर यहाँ पर वर्षा होगी तो इसमें जल की मात्रा बढ़ेगी। तो वही बताया गया है कि वाष्पीकरण वह क्रिया है जिसके द्वारा जल द्रव से गैस अवस्था में परिवर्तित होता है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, वेपोराइजेशन। वाष्पीकरण का मुख्य कारण तापमान होता है, क्योंकि तापमान के द्वारा ही ये जब गर्म होता है तो इसमें वाष्पीकरण की क्रिया प्रारंभ होती है। जिस तापमान पर जल वाष्पीकृत होना शुरू करता है उसे हम लोग वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। ठीक है, जिस टेम्परेचर पर हमारा जल वाष्पीकृत होना प्रारंभ हो जाता है उसे हम लोग गुप्त ऊष्मा यानी कि लेटेंट हीट कहते हैं। दिए गए हवा के अंश को जल को अवशोषित करने एवं धारण करने की क्षमता तापमान में वृद्धि के साथ बढ़ती है। उसी प्रकार यदि आर्द्रता कम है तो हवा में नमी को अवशोषित करने तथा धारण करने की क्षमता होती है। हवा की गति संतृप्त परत को असंतृप्त परत के द्वारा हटा देती है। इस प्रकार हवा की गति जितनी तीव्र होगी वाष्पीकरण उतना ही तीव्र होता है। जलवाष्प का जल के रूप में बदलना संघनन कहलाता है। ऊष्मा का ह्रास ही संघनन के कारण होता है। जब आर्द्र हवा ठंडी होती है तब उसमें जलवाष्प को धारण रखने की क्षमता समाप्त हो जाती है। तब अतिरिक्त जलवाष्प द्रव में संघनित हो जाता है और जब यह सीधे ठोस रूप में परिवर्तित होते हैं तो इसे ऊर्ध्वपातन कहते हैं। स्वतंत्र हवा में छोटे-छोटे कणों के चारों ओर ठंडा होने के कारण संघनन होता है, तब इन छोटे-छोटे कणों को संघनन केंद्रक कहते हैं। खासकर धूल, धुआँ तथा महासागरों के नमक के कण अच्छे केंद्रक होते हैं क्योंकि वे पानी को अवशोषित करते हैं।
यही चीज़ें बताई गई हैं कि जब जलवाष्प हमारा हवा में जब जलवाष्प होती है वो धीरे धीरे ठंडी होती है ऊपर जाने पर, तो उसमें जलवाष्प को जो धारण करने की क्षमता होती है वो धीरे धीरे समाप्त होने लगती है। वायु अगर ठंडी होगी तो उसके अंदर जो हमारी ह्यूमिडिटी यानी कि आर्द्रता होगी वो समाप्त हो जाएगी और जो अतिरिक्त इसमें से जो इसकी कैपेसिटी होगी वो घटेगी, तो जिस जो इसमें अतिरिक्त जल होगा वो संघनित होना प्रारंभ हो जाएगा और ये सीधे सीधे ठोस में परिवर्तित होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, ऊर्ध्वपातन। ठीक है, फिर उसके बाद में इनके ठंडा होने के बाद में संघनन होता है और इसमें जो छोटे छोटे कण बनते हैं उसे संघनन केंद्रक कहा जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ें बताई गई हैं। संघनन उस अवस्था में भी होता है जब आर्द्र हवा की कुछ ठंडी वस्तुओं के संपर्क में आती हैं तथा उस समय भी हो सकता है जब तापमान औसांक के नज़दीक हो। इस प्रकार संघनन ठंडा होने की मात्रा तथा हवा की सापेक्ष आर्द्रता पर निर्भर करता है। ठीक है, दो चीज़ों पर यह डिपेंड करेगा, एक तो ठंडा होने की मात्रा क्या है और दूसरी हवा की सापेक्ष आर्द्रता क्या है। इस बात पर डिपेंड करता है कि संघनन कब प्रारंभ होगा। संघनन हवा के आयतन, ताप, दाब तथा आर्द्रता से प्रभावित होता है। संघनन तब होता है जब वायु का आयतन नियत हो एवं तापमान औसांक तक गिर जाए। ठीक है, तब हमारा जो संघनन है वो प्रारंभ होता है। वायु का आयतन तथा तापमान दोनों ही कम हो जाए। थर्ड प्रोसेस है वाष्पीकरण द्वारा वायु में और अधिक जल वाष्प प्रविष्ट हो जाए, फिर भी हवा के तापमान में कमी संघनन के लिए सबसे अच्छी अवस्था होती है। ठीक है, संघनन के बाद वायुमंडल की जलवाष्प या आर्द्रता निम्नलिखित में से एक रूप में परिवर्तित हो जाती है, जो कि है ओस, कोहरा, तुषार एवं बादल। स्थित एवं तापमान के आधार पर संघनन के प्रकारों को वर्गीकृत किया जा सकता है। संघनन तब होता है जब ओसांक जमाव बिंदु के नीचे होता है तथा तब भी संभव है जब ओसांक जमाव बिंदु के ऊपर होता है। बात करते हैं ओस की। जब आर्द्रता धरातल के ऊपर हवा में संघनन केंद्रकों पर संघनित न होकर ठोस वस्तु जैसे पत्थर, घास तथा पौधों की पत्तियों को ठंडी सतहों पर पानी की बूंदों के रूप में जमा होती है, तब इसे ओस के नाम से जाना जाता है। इसके बनने के लिए सबसे उपयुक्त अवस्थाएँ साफ आकाश, शांत हवा, उच्च सापेक्ष आर्द्रता तथा ठंडी एवं लंबी रातें हैं। ओस बनने के लिए यह आवश्यक है कि ओसांक जमाव बिंदु से ऊपर हों। फिर हम बात करते हैं तुषार की। तुषार ठंडी सतहों पर बनता है जब संघनन तापमान के जमाव बिंदु से नीचे जीरो डिग्री सेंटीग्रेड चले जाने पर होता है, अर्थात ओसांक जमाव बिंदु या उसके उप, उप, उसके नीचे होता है। अतिरिक्त नमी पानी की बूंदों के बजाय छोटे छोटे बर्फ के रवों के रूप में जमा होती है। उजले तुषार के बनने के सबसे उपयुक्त अवस्थाएँ ओस के बनने की अवस्थाओं के समान है। केवल हवा का तापमान जमाव बिंदु या उससे नीचे होना चाहिए। ओस के बारे में यहाँ बात की जा रही है कि आप लोगों ने इस समय जाड़े के मौसम में देखा होगा कि जो हमारी घासें होती हैं या हमारे जो पेड़ पौधे होते हैं उनके ऊपर बर्फ़ की ऐसे छोटी छोटी परत या पानी की बूंदें जमी रहती हैं, ठीक है। तो इन्हीं बूंदों को हम लोग ओस कहते हैं। इसके पीछे का रीजन यह होता है कि जब कभी-कभी तापमान बहुत ही ज़्यादा गिर जाता है या तापमान इस प्रकार से होता है कि वो हवा की जो क्षमता है या जो इस प्रकार से है कि ओसांक के नीचे आ जाता है जमाव बिंदु, ठीक है। जब ओसा सॉरी ओस बनने के लिए यह आवश्यक होता है कि जब ओसांग के ऊपर चला जाता है, ठीक है, जो ओसांग मैंने ऊपर बात की है उसके ऊपर जब चला जाता है वो जमाव बिंदु के ऊपर चला जाता है, मीन्स जिस पे फ्रीज होते हैं जल, उसके ऊपर अगर चला जाता है तो इस कारण से इन पत्तियों के ऊपर ये जो वाष्प, ये जो ठंडी हवाएँ हैं, ये जिनमें आर्द्रता होती है, ये वहाँ पर जम जाती हैं, ठीक है। तुषार भी उसी तरीके की प्रक्रिया है, लेकिन तुषार में इस पे छोट कणों के ऊपर छोटे-छोटे बर्फ के टुकड़े के समान जम जाती है। मीन्स जब पानी के रूप में जमती है तो इसे ओस कहते हैं, जब इस पे बर्फ के टुकड़े होते हैं तो इसे हम लोग तुषार कहते हैं, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कोहरा, कोहरा या कुहासा के बारे में। जब बहुत अधिक मात्रा में जलवाष्प से भरी हुई वायु संघत अचानक नीचे की ओर गिरती है तब छोटे-छोटे धूल के कणों के ऊपर ही संघनन की प्रक्रिया होती रहती होती है। इसीलिए कोहरा एक बादल है जिसका आधार सतह पर या सतह के बहुत नज़दीक होता है। कोहरा तथा कुहासा के कारण दृश्यता कम से शून्य तक हो जाती है। नगरीय एवं औद्योगिक केंद्रों में धुएँ का अधिकता के कारण केंद्रकों की मात्रा की भी अधिकता होती है, जो कोहरे और कुहासे के बनने में मदद करती हैं। मीन्स जब हमारा ये संघनन ऊपर ऊंचाई पे होता है तो इसे हम लोग बादल कहते हैं। जब कभी-कभी जिस ऐसी हवाएँ जिनमें जलवाष्प बहुत ज़्यादा होता है ये अचानक से नीचे आ जाती है। मीन्स ऐसी वायु संघत यानी कि वायु राशियाँ अचानक से जब नीचे की ओर आती हैं तब ये छोटे-छोटे धूल के कणों के रूप में संघनन प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है, ठीक है। जो हमारे धूल के कण वायुमंडल में पाए जाते हैं निचले स्तर पर, इन्हीं कणों के कारण में इनसे कोहरे का निर्माण होता है। इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि कोहरा एक प्रकार का बादल होता है और यही बादल जो ऊंचाई पे ना होकर सतह के पास पाया जाता है तो इसे हम लोग कोहरा कहते हैं, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा अभी दिल्ली में भी जो कोहरा पाया गया था, इसके पीछे का रीजन यही है कि वहाँ पे जो प्रदूषण होता है उसमें जो कण पाए जाते हैं उन्हीं के कारण वहाँ पर जब ठंडी वायु राशियाँ सॉरी जब जलवाष्प से भरी हुई वायु राशियाँ पहुँचती हैं तो वो उन्हीं के चारों तरफ धीरे-धीरे जमने लगती हैं और उसी से निर्माण होता है कोहरे का, ठीक है। नगरीय एवं औद्योगिक केंद्रों से धुएँ की अधिकता के कारण केंद्रकों की मात्रा की भी अधिकता होती है, जो कोहरे और कुहासे के बनने में मदद करते हैं। ऐसी स्थिति को जिसमें कोहरा तथा धुआँ सम्मिलित रूप से बनते हैं उन्हें धूम्र कोहरा या स्मॉग भी कहते हैं। कुहासे एवं कोहरे में केवल इतना अंतर होता है कि कुहासे में कोहरे की अपेक्षा नमी अधिक होती है। कुहासा पहाड़ों पर अधिक पाया जाता है क्योंकि ऊपर उठती ही गर्म हवा ढाल पर ठंडी सतह के संपर्क में आती है। कोहरे कुहासे की अपेक्षा अधिक शुष्क होते हैं तथा जहां गर्म हवा की धारा ठंडी हवा के संपर्क में आती है वहां ये प्रबल होते हैं। कोहरे छोटे बादल होते हैं जिनमें धूल कण, धुएँ के कण और नमक के कण होते हैं। केंद्रकों के चारों ओर संघनन की क्रिया होती है। ये जो केंद्रक होते हैं ये यही धूल के या धुएँ के कण होते हैं जिनके चारों तरफ हमारा ठंडी वायु राशि, सॉरी, आर्द्र वायु राशियाँ आती हैं और एक प्रकार से संघनन की क्रिया होती है और कोहरे का निर्माण होता है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं बादल यानी कि क्लाउड्स के बारे में। बादल पानी की छोटी बूंदों या बर्फ के छोटे रवों की संहति होती है, जो कि पर्याप्त ऊंचाई पर स्वतंत्र रूप में जलवाष्प के संघनन के कारण बनते हैं। चूँकि बादल का निर्माण पृथ्वी की सतह से कुछ ऊंचाई पर होता है, इसीलिए ये विभिन्न आकारों के होते हैं। इनकी ऊंचाई, विस्तार, घनत्व तथा पारदर्शिता या अपारदर्शिता के आधार पर बादलों को चार रूपों में वर्गीकृत किया जाता है। पहला हुआ हमारा पच्छाभ मेघ, दूसरा कपासी मेघ, तीसरा स्तरीय मेघ, चौथा वर्षा मेघ। तो बात करते हैं सबसे पहले पच्छाभ मेघ की। पच्छाभ मेघों का निर्माण सबसे ऊंचाई पर होता है, यानी कि 8000 से 12000 मीटर की ऊंचाई पर होता है। ये पतले तथा बिखरे हुए बादल होते हैं जो पंख के समान प्रतीत होते हैं। ये हमेशा सफ़ेद रंग के होते हैं। फिर बात करते हैं कपासी मेघ की। कपासी मेघ रुई के समान दिखते हैं। ये प्राय 4000 से 7000 मीटर की ऊंचाई पर बनते हैं। ये छितरे तथा इधर-उधर बिखरे देखे जा सकते हैं। ये चपटे आधार वाले होते हैं, ठीक है। तीसरा हमारा हुआ स्तरीय मेघ। जैसा कि नाम से प्रतीत होता है, ये परतदार बादल होते हैं जो कि आकाश के बहुत बड़े भाग पर फैले रहते हैं। ये बादल सामान्यतः या तो उष्मा के ह्रास या अलग-अलग तापमानों पर हवा के आपस में मिश्रित होने से बनते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम लोग बात करते हैं वर्षा मेघ की। वर्षा मेघ काले या गहरे स्लेटी रंग के होते हैं। ये मध्य स्तरों या पृथ्वी के सतह के काफ़ी नज़दीक बनते हैं। ये सूर्य की किरणों के लिए बहुत ही अपारदर्शी होते हैं। कभी-कभी बादल इतनी कम ऊंचाई पर होते हैं कि ये सतह को छूते हुए प्रतीत होते हैं। वर्षा में एक मोटे जलवाष्प की आकृति विहीन संहति होते हैं। ये चार मूल रूपों में बादल मिलकर निम्नलिखित रूपों में बादलों को निर्माण करते हैं। तो यहाँ पे चार रूप आपको दिए हैं। ऊंचे बादल जिनमें पच्छाभ, पच्छाभ स्तरी, पच्छाभ कपासी आते हैं। मध्य ऊंचाई के बादलों में स्तरी मध्य तथा कपासी मध्य होते हैं। उसके अलावा कम ऊंचाई के बादलों में स्तरी कपासी, स्तरी वर्षा मेघ होते हैं एवं कपासी वर्षा मेघ होते हैं। तो इसके बारे में भी हमने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसमें मैंने पूरा कॉन्सेप्ट इसके बारे में, बादलों के बारे में बताया है। तो आप लोग उन वीडियो को जाकर देख सकते हैं। तो वहाँ पर आपको ये बादल के जो इतने टाइप बताए गए हैं, इतने प्रकार हैं, उन सब के बारे में अच्छे से आइडिया हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं वर्षण यानी कि प्रेसिपिटेशन की। स्वतंत्र हवा में लगातार संघनन की प्रक्रिया संघनित कणों के आकार को बड़ा करने में मदद करती है। मीन्स जब मैंने आपको बताया कि जब हमारी वायु होती है, देखिए जब हमारी वायु यहाँ रिजर्वायर से वाष्पीकृत होती है, वाष्पीकृत होने के बाद में जब ये गर्म वायु ऊपर की तरफ उठती है तो ये एडियाबैटिक शुष्क पतन होता है इसमें, तो ये ठंडी होनी प्रारंभ होती है। ठंडी होने के बाद में इसमें कंडेंसेशन होता है यानी कि संघनन होता है। संघनन के पश्चात बादलों का निर्माण होता है। अब संघनन होने के बाद में जो यहाँ पे बूंदें बनती हैं, जब इन बूंदों को इतनी ज़्यादा हो जाती हैं कि उस बादल को इसको होल्ड रखना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, उस स्थिति में गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ये धीरे-धीरे पृथ्वी की ओर गिरने लगते हैं और गुरुत्वाकर्षण बल भी इनको रोक, सॉरी, जो इनका हवा का प्रतिरोध होता है वो भी इनको रोक नहीं पाता है। तो ही चीज़ें यहाँ पे बताई गई है कि स्वतंत्र हवा में लगातार संघनन की प्रक्रिया संघनित कणों के आकार को बड़ा करने में मदद करती है। मीन जो हमारे संघनित कण धीरे धीरे बूंदें बन रही हैं वो अब बड़ी होने लगी हैं। जब हवा का प्रतिरोध गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध उनको रोकने में असफल हो जाता है तब ये पृथ्वी की सतह पर गिरते हैं। इसीलिए जलवाष्प के संघनन के बाद नमी के मुक्त होने की अवस्था को वर्षण कहते हैं। यह द्रव या ठोस अवस्था में हो सकता है। वर्षण जब पानी के रूप में होता है तो इसे वर्षा कहा जाता है। जब तापमान जीरो डिग्री से कम होता है तो अब वर्षण हिमतुलों के रूप में होता है, जिसे हम लोग हिमपात कहते हैं। नमी षटकोणीय रवों के रूप में निर्मुक्त होती है। ये रवे हिमतुलों का निर्माण करते हैं। वर्षा तथा हिमपात के अतिरिक्त वर्षण के दूसरे प्रकार सहिम वृष्टि के कारण करकापात हैं। यदि सामान्य यद्यपि करकापात काफी सीमित मात्रा में होता है एवं समय और क्षेत्र की दृष्टि से यदा कदा ही होता है। सहमी वृष्टि जमी हुई वर्षा की बूंदें हैं या पिघली हुई बर्फ के पानी की जमी हुई बूंदें हैं। जमाव बिंदु के तापमान के साथ जब वायु की एक परत सतह के नज़दीक आधे जमे हुए परत पर गिरती है तब सहीम वृष्टि होती है। वर्षा की बूंदें जो गर्म हवा से निकलती हैं तथा नीचे की ओर ठंडी हवा से मिलती हैं, इसके परिणामस्वरूप वह ठोस हो जाती हैं तथा सतह पर वर्षा की बूंदों से भी छोटे आकार में बर्फ के रूप में गिरती हैं। कभी-कभी वर्षा की बूंदें बादल से मुक्त होने के बाद बर्फ के छोटे गोलाकार ठोस टुकड़ों में परिवर्तित हो जाती हैं तथा पृथ्वी की सतह पर पहुंचती हैं, जिसे ओला पत्थर कहा जाता है। ये वर्षा के जल से बनती हैं जो कि ठंडी परतों से होकर गुजरती हैं। ये ओला पत्थर एक के ऊपर एक बर्फ की कई संकेंद्रीय परतों वाले होते हैं। बात करते हैं वर्षा के प्रकार की, ठीक है। वर्षा के प्रकार भी हम लोग डिटेल में पढ़ चुके हैं, लेकिन मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तीन प्रकार की वर्षा होती है, एक संवहनीय यानी कन्वेंशनल, दूसरा पर्वतीय यानी कि ओरोग्राफिक, और तीसरा चक्रवातीय या फ्रंटल रेनफॉल। सबसे पहले बात करते हैं संवहनीय वर्षा की। तो संवहनीय वर्षा में आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, यहाँ पर मैं बता देता हूँ एक बार। हवा के गर्म हो जाने पर हल्की होकर संवहन धाराओं के रूप में ऊपर उठती हैं, वायुमंडल की ऊपरी परत पर पहुंचने के बाद यह फैलती हैं तथा तापमान के कम होने से ठंडी होती हैं। परिणाम स्वरूप संघनन की क्रिया होती है तथा कपासी मेघों का निर्माण होता है। गरज तथा बिजली कड़कने के साथ मूसलाधार वर्षा होती है, लेकिन यह बहुत लंबे समय तक नहीं रहती है। इस प्रकार की वर्षा गर्मियों में या दिन में गर्म समय में प्रायः होती है। यह विषुवतीय क्षेत्र या खासकर उत्तरी गोलार्ध के महाद्वीपों के भीतरी भाग में प्रायः होती है। वही चीज़ें बताई गई कि यहाँ पर रिजर्वायर है, यहाँ से वाष्पीकरण हुआ, वाष्पीकरण के बाद में धीरे धीरे ऊपर उठती है हवा, तो ये ठंडी होती है। ठंडी होने के बाद में इनमें कंडेंसेशन होता है, कंडेंसेशन के बाद में कपासी मेघ का निर्माण होता है, कपासी मेघ के निर्माण के बाद में यहाँ से वर्षा होती है, ठीक है।
फिर हमारी हुई पर्वतीय वर्षा यानी कि ओरोग्राफिक रेनफॉल। जब संतृप्त वायु की संगत पर्वतीय ढाल पर आती है तब यह ऊपर उठने के लिए बाध्य हो जाती है तथा जैसे ही यह ऊपर की ओर उठती है यह फैलती है, तापमान गिर जाता है तथा आर्द्रता संघनित हो जाती है। इस प्रकार की वर्षा का मुख्य गुण है कि पवनाभिमुख ढाल पर सबसे अधिक वर्षा होती है। इस भाग में वर्षा होने के बाद ये हवाएँ दूसरे ढाल पर पहुँचती हैं, वे नीचे की ओर उतरती हैं तथा उसका तापमान बढ़ जाता है, तब उनकी आर्द्रता धारण करने की क्षमता बढ़ जाती है एवं इस प्रकार प्रतिपवन ढाल सूखे और वर्षाविहीन रहते हैं। प्रतिपवन भाग में स्थित क्षेत्र जिनमें कम वर्षा होती है उन्हें वृष्टि छाया क्षेत्र कहा जाता है। यह पर्वतीय वर्षा या स्थलकृत वर्षा के नाम से जानी जाती है। अब ये देखिए, मान लीजिए यहाँ पर कोई पर्वत हुआ, यहाँ पर हमारी जो आर्द्र हवाएँ हैं वो धीरे धीरे आती हैं, इसमें टकराने के बाद में ये ऊपर उठती हैं, ऊपर उठने के बाद में ठंडी होती हैं, ठंडी होने के बाद में यहाँ भी इस कपासी मेघ का निर्माण होता है, उसके बाद में यहाँ पे वर्षा होती है। लेकिन जब ये हवाएँ यहाँ से आगे बढ़ती हैं तो ये फिर शुष्क होने लगती हैं और इनमें नमी की मात्रा कम हो जाती है। तो इस रीजन में तो वर्षा होती है, ये पूरा हरा भरा रहता है और ये पूरा ड्राई रहता है, शुष्क यहाँ पर वर्षा नहीं होती है, इसीलिए इसे हम लोग रेन शैडो रीजन या वृष्टि छाया प्रदेश भी कहते हैं। तीसरी प्रकार की जो हमारी वर्षा है वो चक्रवातीय या फ्रंटल वर्षा है, जिसके बारे में हम लोगों ने पहले भी पढ़ चुके हैं चक्रवातीय वर्षा के बारे में, तो आप इस पुस्तक में भी पढ़ चुके हैं और पहले भी जो हमारे क्लाइमेटोलॉजी की वीडियो है उसमें मैंने जो हमारे फ्रंटल यानी कि शीतोष्ण चक्रवात हैं और चक्रवाती वर्षा क्या है, इन सब के बारे में डिटेल में बताया है। फिर बात करते हैं संसार में वर्षा का वितरण किस प्रकार से होता है। एक साल में पृथ्वी की सतह पर अलग-अलग भागों में होने वाली वर्षा की मात्रा भिन्न भिन्न होती है तथा यह अलग-अलग मौसमों में भी होती है। सामान्य तौर पर जब हम विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाते हैं वर्षा की मात्रा धीरे-धीरे घटती जाती है। विश्व के तटीय क्षेत्रों में महाद्वीपों के भीतरी भागों की अपेक्षा भागों की अपेक्षा अधिक वर्षा होती है। विश्व के स्थलीय भागों की अपेक्षा महासागरों के ऊपर वर्षा अधिक होती है, क्योंकि वहाँ पानी का स्रोत की अधिकता के कारण वाष्पीकरण की क्रिया लगातार होती रहती है। विषुवत वृत्त से 35 डिग्री से 40 डिग्री उत्तर और दक्षिणी अक्षांशों के मध्य पूर्वी तटों पर बहुत अधिक वर्षा होती है तथा पश्चिमी की तरफ यह घटती जाती है। लेकिन विषुवत वृत्त से 45 डिग्री तथा 65 डिग्री उत्तर और दक्षिण के बीच पछुआ पवनों के कारण सबसे पहले महाद्वीपों के पश्चिमी किनारों पर वर्षा होती है तथा यह पूर्व की तरफ घटती जाती है। जहाँ भी पहाड़ तट के समानांतर है वहाँ वर्षा की मात्रा पवनाभिमुख तटीय मैदान में होती है एवं यह प्रतिपवन दिशा की तरफ घटती जाती है। वार्षिक वर्षण की कुल मात्रा के आधार पर विश्व के मुख्य वर्षण प्रवृत्ति को निम्नलिखित रूपों में पहचाना जाता है। हुआ विषुवतीय पट्टी, शीतोष्ण प्रदेशों में पश्चिमी तटीय किनारों के पास के पर्वतों के वायु के ढाल पर तथा मानसूनी मानसून वाले क्षेत्रों के तटीय भागों में वर्षा बहुत अधिक होती है, जो प्रतिवर्ष 200 सेंटीमीटर से ऊपर होती है। महाद्वीपों के अतिरिक्त भागों में प्रतिवर्ष 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा होती है।
महाद्वीपों के तटीय क्षेत्रों में वर्षा की मात्रा मध्यम होती है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के केंद्रीय भागों तथा शीतोष्ण क्षेत्रों के पूर्वी एवं भीतरी भागों में वर्षा की मात्रा 50 से 100 सेंटीमीटर प्रतिवर्ष होती है। वायुमंडल में जल महाद्वीप के भीतरी भाग के वृष्टि छाया क्षेत्रों में पड़ने वाले भाग तथा ऊँचे अक्षांशों वाले क्षेत्रों में प्रतिवर्ष 50 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है। वर्षा का मौसमी वितरण इसकी प्रभाविता को समझने का एक महत्वपूर्ण पहलू है। कुछ क्षेत्रों जैसे विषुवतीय पट्टी तथा ठंडे समशीतोष्ण प्रदेशों में वर्षा पूरे वर्ष होती रहती है। ठीक है, तो आज के लिए इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आप लोगों ने अपना समय दिया उसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर फिर भी आपके मन में कोई भी डाउट हो, कोई भी सवाल हो इन चैप्टर से लेकर के, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बेहिचक उसको पूछ सकते हैं। इस वीडियो को आप लोग अपने ग्रुप में, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए, अपने उनके व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक पर और सभी जगह जहाँ तक पॉसिबल हो उसके इन वीडियो को शेयर करने का प्रयास किया कीजिए। ठीक है, और कोशिश कीजिए कि जो चीज़ें आप लोग समझते हैं, पढ़ते हैं, अपने आसपास के बच्चों को या अपने घर में छोटे बच्चों को भी इन चीज़ों को समझाने का, सिखाने का प्रयास करिए, तो आपको ये चीज़ें और अच्छी क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, thank you for the listening. जय हिंद, जय भारत।